बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Chemistry class 10 चैप्टर नंबर है 8, industrial chemistry. इसका आज हम सेक्शन सी करेंगे, डिटेल क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 3 है, write down the importance of pharma industry. Pharma industry की इंपॉर्टेंस आपको बतानी है। आपकी बुक में पेज नंबर 130 से हम स्टार्ट करेंगे। Importance of pharmaceutical industry. Pakistan pharmaceutical business has risen significantly in recent decades. Pakistan के फार्मास्यूटिकल बिजनेस में काफ़ी ज़्यादा नुमाया तौर पे इजाफा हुआ है मौजूदा दहाइयों में, यानी कि 10-20 ईयर्स में। फार्मास्यूटिकल कंपनी की इंपॉर्टेंस के ये कुछ पॉइंट्स हैं, ये 7 पॉइंट्स हैं, हम ये लिखेंगे। सबसे पहला पॉइंट है ट्रीटमेंट इंक्रीजेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी, क्योंकि ये जो हम ट्रीटमेंट लेते हैं किसी मेडिसिन का, उसकी वजह से क्या होता है, हमारी लाइफ की एक्सपेक्टेंसी बढ़ जाती है, हमारी लाइफ बढ़ जाती है। The pharmaceutical businesses has made a significant contribution to the global increase in life expectancy for men and women. Pharmaceutical business की वजह से पूरी दुनिया में मर्द हों या औरत हों, उनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ गई है। मेडिसिन में तरक्की होने की वजह से बहुत सारी बीमारियों का इलाज दरियाफ्त हो गया, जिसकी वजह से जो है लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ गई है और डेथ का रेशो कम हो गया है। क्योंकि देखिए पहले जो है बहुत सारी बीमारियों का इलाज नहीं होता था और बहुत सी बीमारियों की वजह से बहुत ज़्यादा डेथ रेशो था, लोग मर जाते थे। लेकिन अब जो है बहुत सी बीमारियों का इलाज होने की वजह से, दवाइयाँ जो है मौजूद होने की वजह से डेथ रेशो कम हो गया है, इसलिए लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है वो बढ़ गई है। सेकेंड पॉइंट है the industry strives to eradicate and eliminate diseases. जो इंडस्ट्री है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, वो उसकी कोशिश ये है कि डिजीज़ को मुकम्मल तौर पे दुनिया से ख़त्म कर दिया जाए। When it comes to creating remedies, the ultimate objective is disease elimination. अगर देखा जाए तो इसकी सबसे इम्पॉर्टेंट जो इसका दवाइयों का मकसद जो है वो है डिजीज़ का ख़त्म करना है। As this help ecosystem on the world wide scale, क्योंकि इससे पूरी दुनिया के इकोसिस्टम में हेल्प होती है। Smallpox is the first and so far only human illness to be declared eliminated globally. Smallpox एक ऐसी बीमारी है जिसको जो है ये जो है डब्ल्यू एच ओ ने ये डिक्लेयर कर दिया है कि वो पूरी दुनिया से ख़त्म हो गई है। स्मॉल पॉक्स जो थी पहले, जिसको हम उर्दू में चेचक कहते हैं, पहले ये बहुत ख़तरनाक बीमारियों में शुमार होती थी और इसके डेथ रेशो बहुत ज़्यादा था। स्मॉल पॉक्स की वजह से बेशुमार लोग जो थे वो मर जाते थे, लेकिन आज जो है इस की बीमारी का ये इलाज मौजूद है और इस आज जो है इसकी वैक्सीन मौजूद है और इसकी वैक्सीन तकरीबन हर एक बच्चे को पैदाइश के फ़ौरन बाद लगा दी जाती है, जिसकी वजह से डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक पूरी दुनिया से ये जो स्मॉल पॉक्स की बीमारी है वो ख़त्म की जा चुकी है। इसी तरह देखिए पोलियो भी ख़त्म हो गया है पूरी दुनिया से, लेकिन अभी पाकिस्तान में और कुछ ममालिक हैं जहाँ पे पोलियो बाकी है। थर्ड पॉइंट है रिड्यूस्ड पेन एंड सफरिंग। दवाइयों से जो होता है पेन और जो होती है बीमारी होती है उसे कम कर दिया जाता है, क्योंकि जब किसी को पेन होता है तो वो उसकी वजह से उसके अंदर बहुत बेचैनी होती है, तो उसकी बेचैनी कम हो जाती है।
According to the research conducted by the World Health Organization, people who live with chronic pain are 4 times more likely to have melancholy, anxiety and difficulties working than those who don't. WHO, World Health Organization जो है उसकी रिसर्च के मुताबिक वो लोग जिनको किसी किस्म का मुस्तकिल पेन रहता है वो उन लोगों की निस्बत जिनको किसी किस्म का पेन नहीं होता ज़्यादा बेचैन रहते हैं, उनको एंजाइटी ज़्यादा होती है, उनको काम करने में ज़्यादा मुश्किल होती है। इसलिए फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के अंदर जो है ऐसे पेन किलर्स मौजूद हैं जो लोगों की तकलीफ़ को, एंजाइटी को, परेशानी को दूर कर देते हैं। नंबर 4 पॉइंट है वैक्सीन सेव मनी। देखिए, जब कोई बीमारी फैल जाती है ना तो उसको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन वैक्सीन के ज़रिए जो होता है उसको फैलने से पहले से रोक दिया जाता है। जैसे कि अभी कोरोना फैला था, कोरोना अगर मुकम्मल तौर पे फैल जाता तो बहुत शदीद नुकसान होता। वैक्सीन के ज़रिए डेथ रेट को भी कंट्रोल किया गया और उसको जो है फैलने से भी रोका गया। इसी तरह बहुत सी ऐसी बीमारियां हैं जिनकी वैक्सीन ईजाद हो गई है और उस वैक्सीन को यूज़ करने के बाद उन बीमारियों से महफूज रहते हैं, जिसकी वजह से पैसे भी बचते हैं। इससे वैक्सीन जो होती हैं वो भी मनी को सेव करती हैं। Vaccines not only serve to save millions of life but they also help to save money. Vaccine जो होती हैं वो सिर्फ लाखों ज़िंदगियाँ ही नहीं बचाती बल्कि मनी भी सेव करती हैं। यहाँ तक लिखने के बाद आप यहाँ से लिख लीजिएगा। रिड्यूस हेल्थ केयर कॉस्ट, इसकी इस्तेमाल से हेल्थ केयर की कॉस्ट कम हो जाती है एंड प्रिवेंट लॉस्ट प्रोडक्टिविटी, नुकसान भी कम से कम होता है या जो डेथ रेट होता है वो भी कम हो जाता है। 5 पॉइंट है हॉस्पिटल स्टेज आर शॉर्टर। मेडिसिन की वजह से ये हो गया है कि आपको ज़्यादा टाइम तक हॉस्पिटल में स्टे नहीं करना पड़ता। इससे ये होता है एक तो आपके एक्सपेंस बच जाते हैं, जो भी, जो भी पेशेंट होता है उसके एक्सपेंस बच जाते हैं, और दूसरा ये होता है हेल्थ केयर सिस्टम जो होता है ये हॉस्पिटल वगैरह की इंतजामिया होती है उनके ऊपर ज़्यादा बर्डन नहीं पड़ता, ज़्यादा लोड नहीं आता वहाँ पे। Many illnesses that use to necessitate invasive procedures and surgery can now be addressed with medications. बहुत से ऐसे प्रोसीजर या सर्जरीज वगैरह जो हैं उनको अब मेडिसिन के ज़रिए ट्रीट किया जाता है। Patients ability to be discharged more quickly has relief pressure on the health care system and personnel. जो पेशेंट को जल्दी डिस्चार्ज कर दिया जाता है हॉस्पिटल से तो उससे क्या होता है हेल्थ केयर सिस्टम पे भी प्रेशर नहीं आता और ये पर्सनली भी पेशेंट्स के लिए जो होता है हेल्पफुल रहता है। 6 पॉइंट है द industry employs millions of people. जब एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री लगती है, जैसे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, तो उसकी वजह से उस बेशुमार लाखों लोगों को जो होता है रोज़गार मिलता है। Pharmaceutical firms employ millions of people across the world. पूरी दुनिया में फार्मास्यूटिकल फर्म्स के अंदर लाखों एम्प्लॉयज़ हैं, लाखों लोग हैं जो काम करते हैं। Who labour in field as drivers, as scientist, researchers, technological support and manufacturing. और उनमें से वो जो एम्प्लॉयज़ हैं वो लेबर भी हैं, ड्राइवर्स भी हैं, साइंटिफिक रिसर्च करने वाले भी हैं, टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट करने वाले भी हैं और मैन्युफैक्चर करने वाले भी हैं। यहाँ तक लिखिएगा, फार्मास्यूटिकल से लेके मैन्युफैक्चरिंग तक।
उसके बाद सेवन पॉइंट हम लिखेंगे pharmaceutical companies boost the global economy. Pharmaceutical companies की जो होती हैं वो ग्लोबल इकोनॉमी को भी बूस्ट करती हैं। The pharmaceutical business is a vital asset to the global economy. Pharmaceutical का बिजनेस जो है वो ग्लोबल इकोनॉमी के लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। As well as driving medical development by researching, और इस, ये इसके अंदर जो है रिसर्चिंग के ज़रिए मेडिकल में भी डेवलपमेंट होती है। Developing and providing innovative medications to people, उसके साथ साथ ये जो है इसकी वजह से लोगों को नई मेडिकेशन भी प्रोवाइड होती हैं। That enhance their health and quality of life, जो उनकी हेल्थ और क्वालिटी ऑफ लाइफ को बेहतर कर देती है। Pharmaceutical businesses on the whole play an important role in assisting patients and communities. तो फार्मास्यूटिकल की बिजनेस जो है वो, अ, अगर हम ऑन, ऑन द होल अगर हम देखें तो फार्मास्यूटिकल का बिजनेस जो है पेशेंट को भी असिस्ट कर रहा है और कम्युनिटीज़ को भी असिस्ट कर रहा है। यानी इस फार्मास्यूटिकल बिजनेस के ज़रिए पेशेंट्स को भी फ़ायदा पहुंच रहा है और पूरी कम्युनिटीज़ को भी फ़ायदा पहुंच रहा है। क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर यहाँ पे कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर 4 है describe the soap preparation with the help of flow sheet diagram. आपकी बुक में पेज नंबर 125 पर है flow sheet diagram of soap preparation. Soap preparation की Flow sheet diagram है, बहुत ईजी सी है, लेकिन देखें ये इस तरह से लॉन्ग के अंदर सिर्फ इतना छोटा सा क्वेश्चन नहीं आ सकता। अगर ये लॉन्ग में आएगा तो इसके साथ कुछ ना कुछ कंबाइन करके कोई और क्वेश्चन भी इसके साथ कंबाइन होगा। जैसे इस तरह हो सकता है डिफाइन सोपनिफिकेशन या write the method of saponification and also draw the flow sheet diagram. इस तरह करके दो पार्ट में क्वेश्चन आ सकता है अगर लॉन्ग में आएगा तो। आपने जो मैंने आपको शॉर्ट क्वेश्चन के अंदर सोपनिफिकेशन का मेथड कराया है वो भी ज़रूर करना है। फिर आप ये देखिएगा जिस तरह क्वेश्चन आए आप उस तरह अटैम्प्ट कीजिएगा और जितने मार्क्स हों उतने मार्क्स के हिसाब से अटैम्प्ट करते हैं। अगर 3 मार्क्स का एक पार्ट आता है ये Flow sheet diagram का, तो खाली Flow sheet diagram बनाना भी काफ़ी है। ये इतनी छोटी सी Flow sheet diagram 7 मार्क्स के लिए मेरे ख्याल में नहीं आ सकती, लेकिन जिस तरह से क्वेश्चन आया हुआ हो आप उस तरह से उसको देख कर समझ कर अटैम्प्ट किया कीजिए और उसके मार्क्स भी ज़रूर देखा करें कि कितने मार्क्स का है। तो मैं आपको Flow sheet diagram समझा देती हूँ, बहुत ही आसान सी है, जो कि आपने सोपनिफिकेशन का मेथड करा था बिल्कुल वही है। इसके अंदर ऑयल और फैट होते हैं। सबसे पहले ऑयल और फैट को ब्लीच करते हैं, रिफाइन करते हैं और डी ऑर्डराइज करते हैं। देखिए जब ऑयल या फैट होता है, जो टेलो इसमें यूज़ होता है, काउ फैट यूज़ होता है जिसको हम टेलो कहते हैं, उसके अंदर स्मेल होती है तो उसको डी ऑर्डराइजेशन करते हैं, यानी उसकी बदबू को ख़त्म करते हैं, स्मेल को ख़त्म करते हैं, उसको रिफाइन करते हैं और ब्लीच करते हैं। और उसके अंदर जो भी उसका कलर होता है उसके कलर को या पिगमेंट को रिड्यूस करने के लिए उसको ब्लीच भी करा जाता है। ये जो ऑयल और फैट है ये ट्राइग्लाइसराइड है। ट्राइग्लाइसराइड को रिफाइन करने के बाद सोपनिफिकेशन का मेथड होता है। सोपनिफिकेशन का मेथड क्या होता है? ट्राइग्लाइसराइड या ऑयल और फैट के साथ सोडियम हाइड्रोक्साइड या फिर पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का जो है केमिकल रिएक्शन कराया जाता है। जब इन दोनों का रिएक्शन होता है इससे हमारे पास बन जाता है ग्लिसरीन और सोप, ठीक है। और सोडियम क्लोराइड जो होता है वो अलग सेपरेट हो जाता है पानी के साथ। जब सोपनिफिकेशन का मेथड हुआ, ऑयल और फैट जो है सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ मिल गए तो क्या बन गया, सोप और ग्लिसरीन, ठीक है। ये पूरा मेथड लिखा हुआ है। सोडियम हाइड्रोक्साइड, वाटर और ऑयल मिक्सचर मिक्स हुआ तो सोप और ग्लिसरीन बन गया। उसके बाद जो है इन दोनों चीज़ों को सेपरेट कर देते हैं, ग्लिसरीन को अलहदा कर देते हैं और सोप को अलहदा से ले जाया जाता है प्योरीफिकेशन के लिए। इसको भी प्योरीफाई किया जाता है। इसको प्योरीफाई करने के लिए क्या करते हैं, सिट्रिक एसिड इसके अंदर मिलाया जाता है। उसके बाद ये प्योरीफाई हो जाता है और उसके बाद इसको फिनिशिंग प्रोसेस के लिए लेके जाए जाते हैं। इसकी फिनिशिंग की जाती है। उसकी फिनिशिंग में क्या करते हैं, उसके अंदर एब्रेसिव या फिर एडिटिव्स मिलाए जाते हैं, यानी फ्रेगरेंसेज मिलाई जाती हैं, उसके अंदर कलर डाले जाते हैं और प्रिजर्वेटिव्स भी डाले जाते हैं। और इस तरह ये जो है सोप रेडी हो जाता है। तो देखिए कितना ईजी सा है। आपने बस ये ब्लॉक्स बना देने हैं। सबसे पहले ऑयल और फैट, या यहाँ पे आप ट्राइग्लाइसराइड भी लिख सकते हैं, इनका ब्लीचिंग और रिफाइनिंग और डीऑडराइजिंग करी गई, फिर उसका सोपनिफिकेशन किया गया सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ, फिर उसके बाद इसके ग्लिसरीन और सोप बन गया, दोनों को सेपरेट कर दिया, सेपरेशन कॉलम में आ गए। उसके बाद ये सोप जो था ये ले जाया गया, प्यूरिफिकेशन करी गई, सिट्रिक एसिड मिलाया गया इसके अंदर। उसके बाद ये फिनिशिंग चैम्बर में आएगा और इसके अंदर फ्रेग्रेंसेस, कंजर्वेटिव एजेंट्स, कलरिंग और प्रिजर्वेटिव्स मिला जाएंगे और सोप रेडी हो जाएगा। देखिए कितना ईजी सा है ये। क्वेश्चन नंबर 5 है, draw step wise preparation of soft drink in flow sheet diagram. Soft drink की प्रिपरेशन की भी Flow sheet diagram बनानी है। ये डायग्राम आपकी बुक में पेज नंबर 128 पर है। ये भी बहुत इजी सी है, देखने में मुश्किल लग रही है, आप बहुत इजीली इसको बना सकते हैं। इसके जो है 3 स्टेजेस होते हैं। पहले स्टेज के अंदर वाटर की क्लीनिंग की जाती है, दूसरे स्टेज के अंदर हीटिंग, एवापोरेशन और कार्बोनेशन की जाती है, यानी हीट करते हैं, एवापोरेट करते हैं और उसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स करते हैं। और थर्ड स्टेज के अंदर जो होता है उसके अंदर मुख्तलिफ फ्लेवर और कलर मिक्स किए जाते हैं। ये 3 स्टेजेस हैं इसके। तो पहला स्टेज क्या है, सबसे पहला स्टेज है, स्टेज नंबर 1 है वाटर क्लीनिंग। फिल्टर के वाटर यहाँ से आता है, वाटर को फिल्टर किया जाता है। ये क्या है, ये फिल्टर है, यहाँ पे वाटर फिल्टर होता है। उसके बाद जो है वाटर को एक चैम्बर में लाया जाता है जहाँ उसके अंदर वाटर सॉफ्टनर डाले जाते हैं और कुछ केमिकल ऐड किए जाते हैं। ये जो वाटर को सॉफ्ट कैसे करते हैं ये हम जो है पिछले वाटर वाले चैप्टर में पढ़ के आ चुके हैं कि वाटर को किस तरह सॉफ्ट किया जाता है। तो वाटर सॉफ्टनर डाल के इसको सॉफ्ट किया जाता है और इसके अंदर कुछ केमिकल ऐड किए जाते हैं। उसके बाद पंप के ज़रिए इसको भेजा जाता है हीटर के अंदर। यहाँ पे इसको हीट किया जाता है। ये इलेक्ट्रिक हीटर होता है, ये गैस हीटर नहीं होते, ये इलेक्ट्रिक हीटर होते हैं। यहाँ पे इनको गर्म किया जाता है, इसको हीट किया जाता है। जब ये हीट अप हो जाता है, इसको हीट करने का पर्पज़ ये होता है ताकि इसके अंदर के जरासीम मर जाएँ। ये हमने पढ़ा है कि जो पानी है उसको जब बॉयल किया जाता है तो उसके अंदर बहुत सारे जरासीम होते हैं। इलेक्ट्रिक हीटर के अंदर वाटर को हीट अप करने के बाद यहाँ पे इसको कार्बन डाइऑक्साइड के चैम्बर तक पहुंचाया जाता है और इसको जिन पाइप्स के ज़रिए पहुंचाया जाता है, ये कूलिंग पाइप्स होते हैं, ये ठंडे होते हैं, इनको ठंडा किया जाता है। तो इन पाइप से गुजरते हुए जब ये वाटर गुजरता है तो ये भी ठंडा हो जाता है। इस चैम्बर में जब ये पहुंचता है तो वाटर ठंडा हो चुका होता है और उस वाटर के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड ऐड की जाती है। आपने जितनी भी कोल्ड ड्रिंक्स यूज़ की हैं उन सब के अंदर जो होती है कार्बन डाइऑक्साइड डाली जाती है। जो आपको बबल्स नज़र आते हैं ना, जो आप खोलते हैं ऊपर की तरफ बबल उठते हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड के ही होते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड के बगैर तो कोल्ड ड्रिंक तैयारी नहीं होती। तो ये जब इसके अंदर, इस वाटर के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड में मिक्स हो जाती है, अब ये बन गया कार्बोनेटेड वाटर। इस कार्बोनेटेड वाटर को इस पाइप के ज़रिए इस मिक्सिंग टैंक के अंदर लेकर आया जाता है। ये क्या है? ये है मिक्सिंग टैंक। इस मिक्सिंग टैंक के अंदर, इसके अंदर तीन चीज़ें ऐड की जाती हैं। सबसे एक होता है कलरिंग, कलर ऐड किया जाता है, जैसे आपने देखा है मेरिंडा की ऑरेंज होती है या पाकोला की ग्रीन होती है या पेप्सी की और कोका कोला की ब्लैक होती है। इसके बाद इसके अंदर सिरप ऐड किया जाता है, इनको मीठा किया जाता है, इनके अंदर शुगर होती है। और आपको पता है कि कोल्ड ड्रिंक्स के अंदर बहुत ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर शुगर होती है, तो इसके अंदर शुगर में का सिरप ऐड किया जाता है और उसके अलावा फ्लेवर्स भी ऐड किए जाते हैं, जैसे कि आपने मुख्तलिफ कोल्ड ड्रिंक्स के मुख्तलिफ फ्लेवर्स देखे हैं। और यहाँ से निकलने के बाद ये फिर एक बार दोबारा इन सब की मिक्सिंग करने के बाद इसको एक बार फिर फ़िल्टर किया जाता है, क्योंकि इन चीज़ों की मिक्सिंग से कोई अगर इम्प्योरिटीज़ आ जाए तो वो भी फ़िल्टर कर ली जाती है। यहाँ से फ़िल्टर करने के बाद इनको बॉटल्स के अंदर भर लिया जाता है। बॉटल्स के अंदर फिल करके इनको ट्रांसपोर्ट कर लिया जाता है सुपर मार्केट्स तक। देखिए कितनी ईजी सी है। ये वाटर सोर्स है, यहाँ से वाटर आया, फ़िल्टर किया, फ़िल्टर हुआ, वाटर के अंदर सॉफ्टनर ऐड किया और केमिकल ऐड करे, उसके बाद इसको पंप करके इलेक्ट्रिक हीटर में पहुँचाया, वहाँ पे इसको हीट अप किया गया और हीट अप करने के बाद इसको कूलिंग पाइप के ज़रिए ठंडा करके कार्बन डाइऑक्साइड के चैम्बर में पहुँचाया और वहाँ पे इसके अंदर कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड ऐड की गई। अब ये बन गया कार्बोनेटेड वाटर। इस कार्बोनेटेड वाटर को इस मिक्सिंग चैम्बर के अंदर लेकर आए। इस मिक्सिंग चैम्बर के अंदर इसके अंदर तीन चीज़ें ऐड की गई और वो क्या थी? कलर था, सिरप था, उसको स्वीट किया गया और फ्लेवर उसके अंदर डाला गया। उसके बाद इसको एक बार फिर फ़िल्टर किया गया और फ़िल्टर करके इसको पैक करके मार्केट तक पहुंचा दिया गया। देखिए कितना इजी सी थी ये Flow sheet diagram. तो ये भी मेरा ख्याल है कि ये भी क्वेश्चन जो है शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकता है और इसकी डायग्राम आप जो है बहुत ईजी तरीके से बना सकते हैं। ये जो है थोड़े से बॉक्सेस बनाने और इसकी मार्किंग करनी बहुत ज़रूरी है। ये सारे मार्किंग करनी ज़रूरी है कि आप ये लिखें स्टेज वन है, स्टेज टू है, स्टेज थ्री है और यहाँ से जो ये पानी आ रहा है ये कार्बोनेटेड वाटर है। इनकी जितनी भी लेबलिंग है ये सारी आपको लेबलिंग करनी ज़रूरी है। यहाँ पे आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। इस क्वेश्चन के साथ ही हमारे इस चैप्टर के तमाम क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। आज हमारी केमिस्ट्री की बुक भी कंप्लीट हो गई। मैंने कोशिश की है आपको तमाम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करा दूं, लेकिन अगर आपको लगता है कि बीच में कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मुझसे मिस्ड हो गया है तो आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताइए, मैं आपको वो टॉपिक भी करवा दूंगी। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं वो भी मैं आपको ज़रूर करवाऊंगी। Please do like, share and subscribe my channel. अल्लाह हाफिज़।